नमस्कर दोस्तो आपको आरो लेना है दोस्तो आरो सबको नहीं लेना चाहिए जी हाँ वाटर प्यूरुफायर लेना चाहिए अरे कहना क्या चाहते हो अगर आप 12 से 15,000 खर्च करने वाले हैं तो सबसे पहले आप TDS यानि टोटल डिजॉर्ब सॉलिड मीटर जो धाई 100 से 300 के लभग में मिल जाएगा आप उसे लेकर पानी का TDS चरूर जाच ले इससे आप अपने लिए बेस्ट वाटर प्यूरुफायर का चुनाप कर पाएंगे तो अगर आपके यहां पानी का TDS लेवल 300 या इससे कम है तो वह पानी पीने योग्या है इससे आपको आरो नहीं लेन चाहिए आप UB plus UF वाला वाटर प्यूरुफायर ले सकते हैं यागर TDS लेवल 500 से लेकर 2000 तक है तो आप आरो वाटर प्यूरुफायर ले सकते हैं दोस्तों WHO यानि World Health Organization के अनुसार TDS लेवल 300 तक अच्छा माना गया है वहीं BIS Barrier of Indian Standard के अनुसार TDS लेवल इंडिया में 500 त पूरे TDS यानि सभी और कार्बनिक लवन को बाहर निकाल देता है यह पानी का स्वाद भी चेंज कर देता है आरो वाटर प्यूरुफायर सिर्फ 500 से उपर TDS वाले जगहों पर ही लेना चाहिए सबको नहीं दोस्तों 100 से कम TDS वाले पानी भी पिनी योग्य नहीं होता है क् पानी में कुछ लवन यानि केलसियम, पोटैसियम, अगनेसियम इन सभी का मिश्रण होता है वाटर प्यूरुफायर लेने से पहले आप अपने घर के सदस्वय की संख्या को ध्यान में रंख कर ये वाटर प्यूरुफायर की खरदारी करें तो चलिए देखते हैं हम पाच प्यूरुफायर को देखेंगे लिस्ट में पाला लिफ्यूर ग्लो प्रोप्लस वाटर प्यूरुफायर है यह वाटर प्यूरुफायर 7-Litre water tank capacity के साथ आता है इसमें RO यानि reverse house में से Uv यानी Ultra Wallet, UF यानी Ultra Filtration के साथ आता है यह 2000 TDS तक Water को Purifier करता है यह Water Purifier 7 Phase Filtration पर work करता है Water Purifier का Body Plastic material से पना हुआ है यह Water Purifier उनलोगों को लेना चाहिए जहां पर Water का TDS level 500 से ज्ज़दा हो इस Water Purifier का warranty 1 year का है और इसका Prize 8192 है इस Water Purifier में लार्ज साइज यानि 10 लिटर कैप सीटी का Water Tank मिलता है यह Water Purifier भी आपको 2000 TDS लेवल तक के पानी को Purifier कर सकता है ध्यान रहे कि आरो Water Purifier में लगा फील्टर बहुती छोटे छीदर से होकर निकलती है जिसके कारण 3 लिटर पानी Purifier करने पे एक लिटर पानी ही पीने योग्यों होता है यह Water Purifier का One Year का वरांटी है और इसका प्राइज 12,999 है अगर आपकी फैमिली थोड़ी बड़ी है तो आप इस Water Purifier को प्रेफरेंस दे सकते हैं यह UV प्लस UF टेक्नलोजी के साथ आ जाता है UF यानी Ultra Filtration इसमें भी पानी फिल्टर से होकर ही Purifier होती है यह फिल्टर सब्धिया करबनी कलोनों को बाहर निकाल कर यानी पीने योग्यों के पानी बनाती है के साथ आता है यह UV प्लस UF टेक्नलोजी के साथ आता है इसमें UV यानी Ultra Filtration होता है Electricity से इस फिल्टर में यह किड्ने चलती रहती है और जीतने भी आप करबनीक चीज है हुआ इस किड्नों से एक निसक्रियों हो चली जाती है और आपका Water Purifier हो जाता है यह Water Purifier 5 Stage Filtration पर वर्क करती है इस Water Purifier में 300 TDS लेवल वाले पानी के लिए बेस्ट है या एक मीडियम फेमली के लिए बेस्ट Water Purifier है इस Water Purifier का एक साल का वरेंटी और इसका प्राइज 9,909 है लिस्ट मागला AOA Smith Z1 Hot Plus Normal UV Water Purifier है यह Water Purifier में Hot and Normal दोनों पानी मिल जाते हैं और इसमें आप अपने अनुसार पानी के टेंपरेचर को सेट कर सकते हैं यह Water Purifier भी पानी का TDS 300 तक है तो ही अपले कियोंकि यह UV प्लस UF टेक्नलोजी के साथ आता है इसमें आरोट टेक्नलोजी नहीं है यह Water Purifier 10 लीटर का लार्ज वाटर टेक्नलोजी के साथ आता है यह 5 पे स्टेज Purifier टेक्नलोजी के साथ आता है इस Purifier में 45 डिगरी सेल्सियस, 280 डिगरी सेल्सियस दोनों टेंपरेचर का ओप्सन मिल जाता है इसका भी body plastic material से बना हुआ है इसका भी one year का warranty मिल जाता है इसका price 15,490 है तो दोस्तो अगर अभी भी कोई confusion है आपको तो हमने Water Purifier Buying Guide का वीडियो बनाया हुआ है लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा हमने जितने भी इस वीडियो में Water Purifier बताय हुए है उनका Bying Link डिस्क्रिप्सन में आप चेक आउट कर सकते हैं तो दोस्तो आप कौन सा Water Purifier लेने वाले हैं हमको कमेंट में जरूर बताए अगर हमारे वीडियो अच्छा लगा तो हमने चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और हाँ आपको लगता है कि इस वीडियो को किसी की जरूरत है तो उसके पास सेर कर दिजेगा बहुत बहुत धन्यवाद